ओम शांति। बीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस की साकार मुरली। आज की मुरली हमें योग के सब्जेक्ट पर ध्यान खिंचवा रही है। क्या करामात होती है योग बल की, वो बाबा ने समझाया है। साथ ही दिव्य गुणों के सब्जेक्ट पर बाबा हमें बहुत विशेष पाठ पढ़ा रहे हैं। साथ ही आत्मचिंतन और सदा खुश रहने की सुंदर स्मृतियाँ, ब्राह्मण कुल की सर्वोच्चता और ईश्वरीय सेवा की वैल्यू, साथ ही पवित्रता को नेचुरल संस्कार बनाने का वरदान प्राप्त हो रहा है। बाबा के महावाक्य बहुत गुह्यता लिए हुए होते हैं। उस गुह्यता को, उस गहराई को हम कैच कर पाएं, उसके लिए कुछ पूर्व तैयारी करनी होती है और वो पूर्व तैयारी होती है अपने को बाहरी सब प्रकार के चिंतन से समेट लेना, सब स्मृतियों से अपने को अंतर्मुखी कर देना, आत्मस्वरूप में स्थित हो जाना और बाबा की याद में एकाग्र होना। महसूस करते हैं कि मेरा ध्यान चारों ओर से सिमट कर मुझ पर आ ठहरा है। मैं खुद आत्मा ज्योति बिंदु हूँ, चमकता दिव्य सितारा हूँ, इस देह की मालिक ईश्वरीय संतान हूँ। वो मेरे बाबा महाज्योति बिंदु दूर परम धाम में जगमगाते हैं, जिसे दुनिया ढूंढती थी, जो सबसे गुप्त शक्ति स्वयं अवतरित हुए हैं ब्रह्मातन में और आकर के ज्ञान सागर, ज्ञान की गहराइयाँ समझा रहे हैं हमें पावन बनाने के लिए। मैं आत्मा अंतर की आंख से देखती हूँ उन्हें आबू की पहाड़ी पर, ब्रह्मा के ललाट पर ईश्वरीय वाणी उच्चारण करते हुए आज शिव बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हें योग बल से इस खारी चैनल को पार कर घर जाना है। सृष्टि की हालात खारी चैनल जैसी है, टफ हो गई है, इसलिए जहाँ जाना है उसे याद करो। इसी खुशी में रहो कि हम अभी फकीर से अमीर बनते हैं। तो जाने की भी स्मृति और जहाँ लौट आना है उसकी भी स्मृति, स्मृति शक्ति देती है। फिर प्यारे बाबा दैवी गुणों की सब्जेक्ट पर अटेंशन रखने वाले बच्चों की निशानियाँ सुना रहे हैं। ये दिव्य गुणों का सब्जेक्ट हमारे ज्ञान और सब योग के सब्जेक्ट की रिजल्ट है। तो बाबा ने ऐसे बच्चों के लिए कहा, उनकी बुद्धि में रहता है कि जैसा कर्म हम करेंगे हमको देखकर दूसरे करेंगे। वो कभी किसी को तंग नहीं करेंगे, उनके मुख से कभी उल्टा सुल्टा शब्द नहीं निकलेगा। मनसा वाचा कर्मणा किसी को भी दुख नहीं देंगे। बाप समान सुख देने का लक्ष्य है, तब कहेंगे कि दैवी गुणों की सब्जेक्ट पर ध्यान है। तो दिव्य गुणधारी आत्मा सुख देती है, तंग नहीं करती है। उसके बैक ऑफ the mind रहता है कि जैसा कर्म हम करेंगे वैसा दूसरे करेंगे, जो व्यवहार मैं दूसरों के साथ करूँगा दूसरा वैसा ही मेरे साथ करेगा। इसलिए अपने वर्ड्स पर कंट्रोल रखेंगे और बाबा जैसा सुखदाई बनने का उनका लक्ष्य होगा तो माना जाए इनका दिव्य गुणों के सब्जेक्ट पर ध्यान है। फिर बाबा आज हमें आत्मा की समझ देते हुए कह रहे हैं, आत्मा के लिए कहते हैं, भ्रुकुटी के बीच चमकता है अजब सितारा। फील कर लें अपने को भ्रुकुटी के बीच में अजब सितारा। आत्मा का तखत शोभता भी भ्रुकुटी के बीच है। तिलक की निशानी भी यहाँ देते हैं। वह अकाल तख्त भी है। आत्मा को कभी काल नहीं खाता।
वह सिर्फ मैली और साफ होती है। तुम्हारी बुद्धि में सदा रहना चाहिए कि हम आत्मा भाई भाई हैं। घर से यहाँ भिन्न भिन्न पार्ट बजाने आए हैं। ये स्मृति बार बार अंदर चलती रहे, व्यवहार में आती रहे। मैं भी आत्मा, सामने वाला भी आत्मा, भाई भाई हैं। अपनेपन की फीलिंग लानी है। फिर बाबा हमें खुशी के लिए स्मृतियां दे रहे हैं। मीठे बच्चे, तुम विश्व के मालिक समझदार, धनवान, पवित्र थे। याद करो, एक ही देवी देवता धर्म था। इस रिलीजन में बहुत माइट थी, बहुत सुख देने वाला था। स्मृति को ले चलें सतयुग की ओर। फिर आधा कल्प बाद माया रावण के कारण एकदम सबकी बुद्धि को बेसमझी का ताला लग गया। ये रावण तुम्हारा पुराना दुश्मन है, जिसने तुमको पांच विकारों रूपी पिंजड़े में डाला है। अब संगम युग पर मीठा बेहद का बाबा आकर राजयोग सिखलाकर तुम्हारी बुद्धि का ताला खोलते हैं, जिससे मनुष्य अपना हीरे जैसा जीवन बनाए। तो बाप कहते हैं, बच्चे, योग बल से इस खारी चैनल को पार कर वापस शांति धाम जाना है, फिर आकर राज्य भाग्य लेना। योग बल इस दुनिया के टफ सरकमस्टांसेस से भी पार करा देगा। ये योग बल की कमाल है, जिससे हम फिर वापस सृष्टि पर लौटेंगे तो देवयुग, राज्य भाग्य। इसलिए जहाँ जाना है उनकी याद रहनी चाहिए। तुमको बहुत खुशी रहनी चाहिए कि मीठा बेहद का बाप हमें बेहद की बादशाही देने आए हैं। क्या सोच सोच के खुश रहना है कि मीठा बेहद का बाप हमें बेहद की बादशाही देने आए हैं। हम अच्छी रीति पढ़कर ऊंच पद पाएंगे। शिव बाबा को हम प्यार से बाबा बोलते हैं, तो बाबा अक्षर की कमाल सुनते हैं। बाबा ने कहा, बाबा अक्षर मम्मा से भी मीठा है।
भल मम्मा पालना करती है, परंतु बाप फिर भी बाप है, जिससे बेहद का वर्षा मिलता है। तुम सदा सुखी और सदा सुहागिन बन रहे हो। बाबा तुमको फिर से विश्व का मालिक बनाते हैं। बाप का धंधा ही है तुम्हारा स्वागत अर्थात सदगति करना, ये सबसे ऊंचा स्वागत है। तो बाप नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार बच्चों का स्वागत करते हैं, इसलिए तुमको अभी पुरुषार्थ की मार्जिन मिली है, जो अच्छी रीति पढ़कर ऊंच पद पाना है। तो दिल से निकलता रहे, बाबा मीठे बाबा, मेरे बाबा, प्यारे बाबा, बाबा मेरा स्वागत कर रहे हैं, सदगति कर रहे हैं, और मुझे क्या चाहिए। तो बाबा आकर के हमें ब्रह्मा मुख से ज्ञान सुनाकर ब्राह्मण बनाते हैं। ब्रह्मा जैसा पवित्र उच्च कर्म करने वाला ब्राह्मण, तो ये हमारा सर्वोत्तम कुल है। तो तुम्हारा ब्राह्मण कुल बहुत ऊंचा कुल है। तुम पुरुषोत्तम संगम युगी ब्राह्मण सबसे उत्तम हो, क्योंकि तुम्हें सत्य का संग मिला है। तुम्हें निश्चय है कि बेहद का बाप टीचर गुरु भी है, इसलिए तुम्हें दूसरे कोई को याद करने की ज़रूरत नहीं है। तुम मेरे मीठे सिकीलधे बच्चे हो, क्योंकि कल्प के बाद फिर से आकर बाप से मिले हो। कल्प बाद मिले हैं तो कितनी खुशी होती है बाबा से मिलने की। तो अब शिव बाबा कहते हैं, बच्चों तुम्हें गृहस्थ व्यवहार में रह कमल पुष्प समान बनना है। अगर विकार में जाते हैं तो की कमाई चट हो जाती है। तो बाबा कहते घर रहते भी पढ़ाई पढ़ सकते हो, बस सारा दिन इस पढ़ाई के चिंतन में रहो, घड़ी घड़ी चक्र फिराते रहो। तुम्हारा नाम ही है स्वदर्शन चक्रधारी। तो योग स्वदर्शन चक्र है। अपने पांच पवित्र स्वरूपों का बुद्धि की आंख से दर्शन करते रहें तो जिनको पक्का निश्चय होगा वह तो यहाँ बाबा के पास आकर रिफ्रेश होते ही रहेंगे।
क्योंकि हम ब्राह्मण कुल के हैं। फिर बाबा याद की यात्रा का महत्व बता रहे हैं कि मीठे मीठे रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बाप याद की यात्रा सिखला रहे हैं। बच्चे जिस्मानी यात्राएं तो तुमने बहुत की है, परंतु ये यात्रा सिर्फ एक पतित पावन बाप ही सिखलाते हैं, जो मन बुद्धि से की जाती है याद की यात्रा। वही आकर आत्मा को पावन बनने की युक्ति बताते हैं। कहते हैं तुम मेरी मत पर चलो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे और तुम पावन बन इक्कीस जन्मों के लिए सदा सुखी बनेंगे। पावन बनने का और कोई उपाय नहीं। जो योग की मेहनत करेंगे वे दिन प्रतिदिन अच्छे राजयोगी बन जाएंगे। समझेंगे जैसे अब शरीर छूटता है, हम चले जाते हैं, मेरी ताकत उनको ही मिलेगी जो मेरे से योग लगाते हैं। तो ऑलमाइटी बाबा से तुमको कि जितनी माइट चाहिए उतनी लो। जितना जो बाप को याद करते हैं उतना वह औरों को भी परिचय देते हैं। याद न करने वाले फिर देह अभिमान में होंगे, ना बाबा को याद कर सकते, फिर ना बाबा का परिचय दे सकते। तो विशेष ध्यान रखना है कि याद की यात्रा से ही विकर्म विनाश होने हैं, पावन बनना है, सदा सुखी बनना है। साथ ही बाबा सेवा के लिए भी प्रेरणा दे रहे हैं कि तुम अपने आप को आपे ही राज तिलक देने के लायक बनाओ। तुम्हें शरीर निर्वाह अर्थ कर्म करते भी अपने को बंधन से छुड़ाए सुबह शाम ईश्वरीय सर्विस जरूर करनी है, क्योंकि उस समय सबको फुर्सत है। जिसके साथ तुम लौकिक सर्विस करते हो उनको भी बाबा का परिचय देते रहो। क्या पहचान देनी है कि हर एक को दो पिता होते हैं, एक शरीर का, दूसरा आत्मा का। एक लौकिक बाप वो सबका अलग अलग है, पारलौकिक बाप परमात्मा वो सबका एक है, सुप्रीम है। तो ऐसे बहुतों का कल्याण करने की अंदर लगन रखें तो बहुतों की आशीर्वाद मिलती रहेगी। तो सबको सुख देना, सेवा करना, सबकी दुआएं लेना, ये हमारा फर्ज भी है।
फिर बाबा हमें चेकिंग के लिए कह रहे हैं कि हर एक अपनी चेकिंग करते रहें कि हम किसको दुख तो नहीं देते हैं। ऐसा कोई नहीं जो किसको दुख ना देता हो। कुछ ना कुछ भूलें होती ज़रूर हैं, क्योंकि इस समय हम पुरुषार्थी अवस्था में हैं। वह अवस्था तो अंत में आएगी। जो मनसा वाचा कर्मणा किसी को भी दुख न देवें, फिर भी पुरुषार्थ करते रहना है कि हमारे द्वारा किसी को भी दुख ना मिले। अब हमको वरदाता से वरदान लेना है, तो वरदान लेने के लिए मन बुद्धि की झोली खोल कर रखेंगे। मन और बुद्धि दोनों की एकाग्रता बाबा के सर्वशक्तिमान स्वरूप पर। बाबा फरिश्ता, उनके मस्तक पर महाज्योति, सर्वशक्तिमान, उनसे निकलती अनंत शक्तियों की किरणें। मैं बाबा के सामने, बाबा का वरदानी हाथ मेरे सिर पर, वरदान मिल रहा है। बच्चे, पवित्रता के वरदान को निजी संस्कार बनाकर पवित्र जीवन बनाने वाले मेहनत मुक्त भव। कई बच्चों को पवित्रता में मेहनत लगती है, इससे सिद्ध है वरदाता बाप से जन्म का वरदान नहीं लिया है। वरदाता से मेहनत नहीं होती वरदान लेने की। हर ब्राह्मण आत्मा को जन्म का पहला वरदान पवित्र भव, योगी भव मिलता है। जैसे जन्म के संस्कार पक्के होते तो पवित्रता ब्राह्मण जन्म का आदि संस्कार है, निजी संस्कार है। इसी स्मृति से पवित्र जीवन बनाओ, मेहनत से मुक्त बनो। तो मेहनत से मुक्त बनने के लिए जो हमारा संस्कार निजी है पवित्रता, उस संस्कार को जीवन में बार बार यूज़ करें तो ये वरदान बन जाएगा।
ताकि मेहनत से छूट जाए। स्लोगन, ट्रस्टी वह है जिसमें सेवा की शुद्ध भावना है। तो सेवा की शुद्ध भावना रखते हुए मैंपन मेरापन मिटाकर ट्रस्टी बने तो सब बोझ और मेहनत छूट जाए। आज की मुरली से होमवर्क लेते हैं कि दूसरी बातों में टाइम वेस्ट नहीं करना। ऑलमाइटी बाबा को याद कर माइट लेनी है और विचार सागर मंथन करने की आदत ज़रूर डालनी है। स्वदर्शन चक्रधारी बनना है और इस अंतिम जन्म में संपूर्ण निर्विकारी बनना है, किसी के भी नाम रूप में नहीं फंसना है। साथ ही शरीर निर्वाह के लिए कर्म करते हुए भी अपने को सब बंधनों से मुक्त कर सुबह शाम ईश्वरीय सेवा कर बहुतों का आशीर्वाद लेना है। ध्यान रखना है, मनसा वाचा कर्मणा सबको सुख देना है, मेरे से किसी को दुख न मिले, ये अभ्यास पक्का करना है। बाबा की पवित्र शक्तिशाली किरणें अंदर समाते हुए पवित्रता, निजी संस्कार उदय होता जाए। ओम शांति।